इस वीडियो के अंदर गाइस हम लोग बात करने वाले हैं स्विचिंग के बारे में। जी हाँ, तो mutual fund के अंदर कैसे आप एक स्कीम से दूसरी स्कीम के अंदर स्विच मार सकते हैं, कैसे ये चीज़ें प्रैक्टिकल पॉसिबल है, प्लस जिनके भी यहाँ पे Regular जो Mutual Funds होते हैं वो डायरेक्टली mutual fund के अंदर कैसे स्विच कर सकते हैं, उसका टैक्स का क्या इंप्लीकेशंस होगा, प्लस प्रैक्टिकली ये चीज़ आपको कैसे करनी है, कुछ टिप्स एंड गाइड्स देने वाला हूँ। तो गाइस पूरा वीडियो यहाँ पे जरूर देखिएगा। तो देखिए गाइस, सबसे पहले बात करते हैं कि स्विचिंग का मतलब क्या होता है mutual fund के अंदर। तो देखिए बेसिकली ये दो टाइप के होते हैं। फर्स्ट टाइप के अंदर क्या होता है, अगर आप कोई भी एक Regular mutual fund plan से जो है डायरेक्टली mutual fund, fund plan के अंदर जो है स्विच करना चाहते हैं, क्योंकि हर एएमसी के पास में एक ही प्लान की जो है दो टाइप की स्कीम्स होती है, एक Regular प्लान्स होते हैं और एक Direct Mutual Funds होते हैं। Regular के अंदर गाइस क्या होता है, जितने भी mutual fund जो डिस्ट्रीब्यूटर एजेंट्स होते हैं या जो बैंक्स होते हैं उसके अंदर उनका एक कमीशन रहता है। तो जैसे वो आ, किसी भी पर्सन को आ, जो है इन्वेस्ट वगैरह कराते हैं, तो जैसे कैसे एलआईसी एजेंट्स को या फिर जो भी इंश्योरेंस एडवाइजर होते हैं उनको कमीशन मिलता है, वैसे ये जो फाइनेंशियल एडवाइजर होते हैं और उनको भी कमीशन मिलता है। और इसके अंदर कोई भी गलत बात नहीं है, क्योंकि वहाँ पे आपको प्रॉपर जो है रिकमेंडेशंस वगैरह मिलती है कि आपके लिए कौन सा बेस्ट mutual fund है, आपके पोर्टफोलियो के हिसाब से, आपकी जो प्लानिंग है बेसिकली फ्यूचर की, उसके हिसाब से कौन सा बेस्ट जो है mutual fund है। दूसरे का जो प्लान होते हैं वो होते हैं डायरेक्ट प्लान्स। तो यहाँ पे मार्केट के अंदर कई सारी ऐप्स आ चुकी है जहाँ पे आप खुद अपनी रिसर्च वगैरह कर सकते हैं, खुद अपने लिए एक बेटर जो है mutual fund वगैरह जो है चूज आउट कर सकते हैं, या फिर कोई भी इंडेक्स प्लान के अंदर जो है निवेश कर सकते हैं। तो वहाँ पे बेसिकली आपको कोई भी एजेंट की रिक्वायरमेंट नहीं रहती है और डायरेक्टली कंपनी का जो एएमसी जो होता है बेसिकली उसी से डायरेक्टली आप जो है प्लान्स वगैरह यहाँ पे बाय कर सकते हैं। चलिए एक एग्जाम्पल के साथ में समझते हैं। तो फॉर एन एग्जाम्पल मान लीजिए अगर आप पच्चीस हजार रुपए की एसआईपी करते हैं एक Regular प्लान के अंदर, वहीं पर अगर आप एक डायरेक्ट प्लान के अंदर करते हैं तो 30 सालों के भीतर अगर आप 12% का सीएजीआर लेके चलते हैं, एक इंडेक्स प्लान को भी लेकर अगर आप कंसिडर वगैरह करते हैं, तो यहाँ पे आप देखेंगे एक्सपेंस रेशियो आपका बढ़ जाता है, Regular प्लान के अंदर ऑलमोस्ट 2% हो जाता है, वहीं पे अगर डायरेक्ट प्लान के अंदर वो 1% होता है, यानी ऑलमोस्ट वो डबल हो जाता है। तो अगर इसके आप रिटर्न यहाँ पे कंपेयर करेंगे तो ऑलमोस्ट यहाँ पे करोड़ के अंदर डिफरेंस आ जाएगा। जी हाँ, तो जैसे जैसे लंबा पीरियड होगा और ऑटोमेटिकली आपका जो कमीशन है, क्योंकि अगर आप 100 रुपये भी निवेश कर रहे हैं तो वो 100 रुपये पूरा इन्वेस्ट नहीं होता है, उसमें से कुछ पार्ट जो है बेसिकली फंड मैनेजर भी रखता है। और उसके अलावा अगर आप एक Regular प्लान के अंदर निवेश कर रहे हैं तो वहां पे कमीशन और के भी खर्चे होते हैं जो भी एजेंट्स वगैरह होते हैं। दूसरा गाइस जो टाइप होता है स्विचिंग का वो होता है एएमसी के अदर अदर स्कीम के बीच में। जैसे मान लीजिए फॉर एन एग्जाम्पल अभी आपके पास में एक काफी ज्यादा अमाउंट यहाँ पे बैंक अकाउंट के अंदर पड़ा हुआ है, आप चाहते हैं इसको कहीं ना कहीं मैं इन्वेस्ट कर दूं, लेकिन अभी मार्केट जो है एक हाई लेवल के ऊपर है, तो अभी आप क्या करते हैं किसी भी लिक्विड प्लान के अंदर या किसी भी डेट प्लान के अंदर जो है इन्वेस्ट कर देते हैं। फिर उसके बाद में उसी प्लान के थ्रू जो आप स्विचिंग करना चाहते हैं अपने इक्विटी प्लान्स के अंदर, तो मान लीजिए एक ही एएमसी का आपने लिक्विड या फिर डेट प्लान पकड़ लिया और उसी एएमसी का जो है इक्विटी प्लान जो है आपने पकड़ लिया और एक प्लान से दूसरे प्लान के अंदर आप सिंपली स्विच कर रहे हैं। चलिए इसको प्रैक्टिकली देखते हैं कि ये प्रैक्टिकली कैसे संभव है और कैसे ये बेसिकली जो है चीजें आप लोग यहाँ पे कर सकते हैं। तो देखिए गाइस, इसके लिए मैं यहाँ पे सिंपली जो है एमएफ सेंट्रल ऐप को यहाँ पे यूज में लेने वाला हूँ। ये कैम्प्स और के फिनटेक दोनों ने मिलकर बनाई हुई है। अगर अभी आप अभी तक आप लोगों ने साइन अप नहीं किया, आप साइन अप वगैरह कर सकते हैं।
एकदम फ्री ऑफ द कॉस्ट है। तो गाइस यहाँ पे फायदा क्या होता है, बेसिकली आपके जितने भी म्यूचुअल फंड्स है, चाहे आपने एजेंट से बाय खरीदे, आपने किसी और ऐप के ऊपर बाय किए हुए, कहीं पे भी बाय किए हुए, आपको ओवरऑल यहाँ पे जो है समरी देखने को मिल जाती है। जैसे आप अपना पैन कार्ड नंबर वगैरह डालकर साइन अप करते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको अपना पोर्टफोलियो वगैरह दिखेगा। और आजकल तो यहाँ पे कई सारी जो ऐप्स है, जैसे कि अगर मैं groww की बात करूँ तो groww ने भी यहाँ पे जो है एम एफ सेंट्रल के साथ में टाई अप किया हुआ है। तो यहाँ पे भी अगर आप जो है अपने एक्सटर्नल जो म्यूचुअल फंड है उसको इंपोर्ट कराना चाहते हैं तो ये फैसिलिटी आपको सिंपली तरीके से प्रोवाइड करता है। अब गाइस आपको करना क्या है, अगर यहाँ पे मैं एम एफ सेंट्रल की बात करूँ तो यहाँ पे आपको ट्रांजैक्ट का ऑप्शन मिल जाता है और इसके अंदर ही आपको यहाँ पे स्विचिंग का ऑप्शन मिल जाता है। स्विच बटन के ऊपर आपको क्लिक करना है। अब आपके यहाँ पे जितनी भी स्कीम्स होगी वो आपको स्क्रीन के सामने दिखाई देगी। तो इसके अंदर आपके Regular प्लान्स भी आपको दिखाई देने वाले हैं और डायरेक्ट प्लान्स भी यहाँ पे आपको दिखाई देने वाले हैं। फॉर एन एग्जाम्पल मान लीजिए अगर आपका कोई Regular प्लान है और आप डायरेक्ट प्लान के अंदर स्विच करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपका जो भी Regular प्लान है उस प्लान को आपको सिंपली सेलेक्ट करना है। एग्जाम्पल के लिए मैं यहाँ पे निप्पॉन वाला प्लान ले लेता हूँ और यहाँ पे मैं सबमिट बटन के ऊपर क्लिक करूंगा। अब गाइस ये क्या करेगा, ये वाला जो निप्पॉन का मेरा जो है लार्ज कैप का फंड है, वैसे तो ये डायरेक्ट प्लान है लेकिन एज्यूम कर लीजिए ये एक Regular प्लान है। तो निप्पॉन का यहाँ पे जो भी जो है डायरेक्ट प्लान होगा बेसिकली आपको स्क्रीन के सामने यहाँ पे दिखाई देगा और जितनी भी स्कीम्स चलती है निप्पॉन एएमसी के अंदर वो सारी स्कीम यहाँ पे आपको दिखाई देगी। तो गाइस यहाँ पे आपको क्या करना है, सिंपली किसी भी एक स्कीम को यहाँ पे चूज आउट करना है। तो आपका जितना भी पैसा इस स्कीम के अंदर जो पुरानी वाली जो स्कीम थी उसके अंदर जो लगा हुआ होगा वो वहां से निकल करके इस वाली स्कीम के अंदर यहाँ पे सिंपली तरीके से ट्रांसफर हो जाता है। तो मान लीजिए एग्जाम्पल के लिए आ, मैं यहाँ पे निप्पॉन इंडिया का इक्विटी सेविंग फंड यहाँ पे जो है प्लान लेने वाला हूँ। तो ये इस प्लान के ऊपर मेरे को क्लिक करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको री इन्वेस्टमेंट का ऑप्शन मिल जाएगा और अगर आपको सारी यूनिट्स यहाँ पे स्विच करनी है तो सारी यूनिट्स कर सकते हैं, या पर्टिकुलर कोई अमाउंट यहाँ पे स्विच करना है तो अमाउंट वगैरह भी यहाँ पे आप एंटर वगैरह कर सकते हैं। तो गाइस यहाँ पे कुछ नहीं करना, एक ओटीपी डालना है और आपका स्विचिंग हो जाएगा। सेम कहानी यहाँ पे groww के ऊपर है। groww के ऊपर भी आप जितने भी अपने म्यूचुअल फंड्स वगैरह देखते हैं, अगर आपको स्विचिंग करनी है इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। तो गाइस यहाँ पे भी अगर आप नीचे जाएंगे तो यहाँ पे आपको switch fund का ऑप्शन मिल जाएगा, इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे। और अच्छी बात यह है कि groww के ऊपर आपको ये भी बता देता है कि एग्जिट लोड यहाँ पे कितना लगने वाला है। तो मान लो मैं ये एक्सिस का जो ब्लू चिप फंड है उससे किसी और फंड के अंदर स्मॉल कैप के अंदर जाना चाहता हूँ तो इस फंड से इस फंड के अंदर मैं यहाँ पे स्विच कर सकता हूँ। तो गाइस इससे क्या होगा, आप जो है अपने जो Regular mutual fund प्लान है उससे आप डायरेक्ट के अंदर भी जा सकते हैं, या फिर बेसिकली किसी भी एएमसी का कोई पर्टिकुलर प्लान है तो उसी एएमसी का दूसरी स्कीम के अंदर भी आप अपना पैसा ट्रांसफर कर सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए गाइस जैसे मैं आपको स्क्रीन के सामने दिखा देना चाहूंगा, जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे ये एक्सिस ब्लू चिप का प्लान प्लान था जिसके अंदर मैंने यहाँ पे स्विच किया था। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दस जुलाई को मैंने जो है इतने यूनिट यहाँ पे स्विच किए थे और उसी एएमसी का जो है एक्सिस निफ्टी फिफ्टी जो इंडेक्स प्लान था उसके अंदर मैंने अपना पैसा निवेश किया था, क्योंकि मेरा ये वाला फंड जो है ज्यादा परफॉर्म नहीं कर रहा था, तो मैंने सिंपली जो है लार्ज कैप फंड से सिंपली इंडेक्स फंड के अंदर यहाँ पे स्विच कर लिया। ऐसे गाइस यहाँ पे ना आपको एक एसटीपी का भी ऑप्शन मिल जाएगा, ये भी स्विचिंग की तरह ही काम करता है लेकिन एक सिस्टमेटिक वे के अंदर काम करता है। तो जैसे मैं बताया था कई लोग करते कि मान लीजिए पहले डेट स्कीम के अंदर निवेश कर दिया या फिर लिक्विड के अंदर कर दिया, अब वो इक्विटी के अंदर ट्रांसफर करना चाहते तो वो ये इस मेथड के थ्रू यहाँ पे बहुत ही अच्छे तरीके से कर सकते हैं। तो यहाँ पे पहले क्या करना है, एक बार आपको लिक्विड या फिर डेट स्कीम के अंदर निवेश करना है, फिर मान लीजिए आपने कोई भी इक्विटी प्लान उठा लिया, जैसे कि मैं ये वाला ये वाला प्लान उठा लेता हूँ और यहाँ पे कुछ नहीं करना, यहाँ पे आप अपनी फ्रिक्वेंसी सेट कर सकते हैं कि डेली बेसिस पे करना है, मंथली बेसिस पे करना है या क्वार्टरली बेसिस पे करना है। तो इससे क्या होगा, ऑटोमेटिकली आपका ये वाला जो फंड है उसमें यूनिट यहाँ पे जो है ये वाली फ्रिक्वेंसी के ऊपर यहाँ पे बिकते जाएंगे और जो भी पैसा आएगा वो आपके बैंक अकाउंट के अंदर नहीं आएगा, वो सीधा आपने जो स्कीम यहाँ पे चूज आउट कर रखी है उसी के अंदर यहाँ पे इन्वेस्ट होता जाएगा। तो गाइस इससे आप क्या कर सकते हैं, आपकी जितनी भी अंडर परफॉर्मेंस स्कीम है जो राइट now अभी चल रही है उससे आप पैसा धीरे धीरे एक सिस्टमेटिक वे के अंदर निकाल करके उसी एएमसी की जो भी एक बेटर स्कीम होगी उसके अंदर आप आराम से यहाँ पे स्विच कर सकते हो। और गाइस ये चीज अब केवल groww app के ऊपर भी नहीं, आईएनडी मनी ऐप के ऊपर भी आपको देखने को मिल जाएगी। मतलब जिन भी ऐप्स ने एमएफ सेंटर के साथ में टाई अप किया हुआ है या फिर डायरेक्टली आप एमएफ सेंट्रल ऐप को भी यहाँ पे यूज में ले सकते हो। अब गाइस बात करते हैं टैक्सेस के ऊपर कि क्या हम लोग अगर स्विच करेंगे तो क्या उसके ऊपर कोई भी टैक्स वगैरह लगेगा। तो देखिए पहली चीज एक होता है आपका एग्जिट लोड। तो एग्जिट लोड तो भाई डिपेंड करेगा कि आपने कौन सी स्कीम के अंदर निवेश कर रखा है और उसका टर्म्स एंड कंडीशन क्या है। नॉर्मली ये रहता है कि एक साल के बाद में अगर आप स्विच कर वगैरह करते हो तो कोई भी आपका एग्जिट लोड वगैरह नहीं लगता है। अगर मैं टैक्सेस की बात करूं तो अगर आपकी इक्विटी वाली स्कीम है और अगर आप एक स्कीम से दूसरी स्कीम के अंदर स्विच कर रहे हो तो टैक्स के अंदर ये माना जाता है कि सिंपली आपने एक स्कीम के यूनिट्स को बेच दिया है और उसे जो भी पैसा मिला है वो वापस आपने दूसरी स्कीम स्कीम के अंदर यहाँ पे री इन्वेस्ट कर दिया है, लेकिन उसके ऊपर आपका टैक्स लगता है। टैक्स ऐसे लगता है गाइस, अल्टीमेटली आपने यहाँ पे प्रॉफिट बुक किया है या फिर लॉस बुक किया है और वो आपको अपनी आईटीआर फाइलिंग के अंदर दिखाना पड़ता है। और यहाँ पे अगर मैं प्रॉफिट्स की बात करूँ तो लॉन्ग टर्म जो कैपिटल गेन होता है, अगर मान लीजिए होल्डिंग पीरियड आपका एक साल से ज़्यादा है तो एक लाख रुपए तक का प्रॉफिट यहाँ पे आपका एग्जेम्प्ट होता है और उसके ऊपर जो भी यहाँ पे प्रॉफिट होगा उसके ऊपर दस परसेंट का टैक्स लगेगा। यानी लेट सपोज अगर आपने पाँच लाख रुपए कहीं पे इन्वेस्ट किए थे, अब आप उससे यहाँ पे स्विच करना चाहते हो तो मान लीजिए पाँच लाख को जब आप स्विच करेंगे तो जितना भी पैसा आपको मिलेगा, मान लीजिए पाँच लाख बीस हज़ार मिला, यानी बीस हज़ार रुपये का आपका प्रॉफिट हो गया, तो वो बेसिकली यहाँ पे एग्जेम्प्ट हो जाएगा और पूरे पाँच लाख बीस हज़ार रुपये आप किसी और स्कीम के अंदर निवेश कर सकते हो। इसके अलावा अगर मैं यहाँ पे शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन की बात करूँ तो वहां पे कोई भी आपको रिलीफ नहीं मिलता है, वहां पे सीधा पंद्रह परसेंट का टैक्स वगैरह लगता है। लेकिन हाँ, अगर आपकी टोटल इनकम ही यहाँ पे लेस देन फाइव लाख रुपीज है तो वो भी अल्टीमेटली यहाँ पे एग्जेम्प्ट हो जाता है, तो घबराने की जरूरत नहीं है। तो देखिए यहाँ अल्टीमेटली यहाँ पे मैं आपको टिप्स और गाइड देना चाहूँ। पहली चीज़ तो ये, अगर आपको जो है Regular से Direct वाले प्लान के अंदर स्विच करना है तो पहला आपको ये देखना है क्या मेरा एक लाख से कम का प्रॉफिट है अगर यहाँ पे मैं स्विच करने वाला हूँ तो। अगर है तो डेफिनेटली आप कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आपका एक लाख तक का प्रॉफिट जो है basically long term capital gain के ऊपर एग्जेम्प्ट हो जाएगा और आपका जितना भी पैसा है वो सिंपली यहाँ पे जो है Direct वाले प्लान के अंदर चला जाएगा। साथ में गाइस यहाँ पे एक और चीज़ बताना चाहूँगा, अगर आप ये चीज़ भी नहीं कर पा रहे तो इससे बेटर ऑप्शन ये भी है, अगर आपकी एसआईपी चल रही थी Regular प्लान्स के अंदर, वहाँ पे आप स्टॉप कर सकते हो और सिंपली अपनी किसी भी Direct प्लान के अंदर एसआईपी स्टार्ट कर सकते हो। इसके अलावा गाइस जो लोग यहाँ पे जो है डेट फंड से या फिर लिक्विड फंड से यहाँ पे स्विचिंग वगैरह करने वाले हैं इक्विटी फंड्स के अंदर, तो वहाँ पे मैं आप लोगों को हाईली रिकमेंड करूंगा आपको एक साथ स्विच नहीं करना चाहिए। एसटीपी मोड के थ्रू आप एक सिस्टमेटिक वे के अंदर यहाँ पे जो है स्विचिंग कर सकते हो। तो जैसे आप एसआईपी करते हो वैसे ही आप यहाँ पे एसटीपी करके एक अच्छा खासा यहाँ पे जो है बेसिकली अपना इन्वेस्टमेंट बना सकते हो। So guys hope you like this video, please subscribe channel. अगर आप लोग की कोई भी डाउट्स है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। Thank you guys, thank you very much.